मनीष कश्यप की हो गई गिरफ्तारी, बिहार पुलिस ने पोस्ट कर बताई सच्चाई, अब एक और मामला दर्ज। नमस्कार, मैं भारती कपासिया, आप देख रहे हैं N27 news. Tamil Nadu मामले में भ्रामक वीडियो जारी करने के आरोप में मनीष कश्यप पर कई मामले दर्ज है। उनकी एक गिरफ्तारी वाली तस्वीर भी वायरल हुई है। तमिलनाडु मामले में बिहार का यूट्यूबर मनीष कश्यप पूरी तरह से फंसा है। खासकर Twitter और socialmedia के जरिए कई ऐसे पोस्ट किए जा रहे हैं जिस पर बिहार पुलिस पूरी तरह से तिल मिलाई हुई है। मनीष कश्यप पर वीडियो बनाने और वायरल करने वाले मामले को लेकर पहले से ही कई मामले दर्ज हैं। बिहार पुलिस उनको पूछताछ के लिए तलब कर चुकी, लेकिन वह पेश नहीं हुए। अब socialmedia पर उनकी गिरफ्तारी की तस्वीरें और भ्रामक पोस्ट जारी हुए हैं, जिस पर बिहार पुलिस ने एक्शन लिया है। बिहार पुलिस ने अपने ऑफिशियल अकाउंट से एक ट्वीट कर स्क्रीनशॉट किया है, जिसमें मनीष कश्यप के नाम से एक दूसरी आईडी बनी है। किसने बनाई है नहीं पता। उससे एक ट्वीट पोस्ट हुआ है, उसमें कथित मनीष कश्यप ने अपनी गिरफ्तारी की तस्वीर के साथ एक पोस्ट लिखा है। उन्होंने लिखा है कि उनको खुशी है कि वो अपने बिहार वासियों के लिए जेल जा रहे हैं। 11 मार्च को रात 8 बजे उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। बिहार की जनता देख रही है कि अन्याय के खिलाफ आवाज उठाने का क्या नतीजा हो सकता है। वहीं बिहार पुलिस ने उस तस्वीर की पुष्टि करते हुए कहा है कि वो तस्वीर साल 2019 की है, जब पटना में पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया था। इस पुरानी तस्वीर को पोस्ट करते हुए भ्रामक खबरें फैलाई जा रही है। उधर इसी ट्वीट की एक तस्वीर पोस्ट करते हुए बिहार पुलिस ने लिखा है कि तमिलनाडु में बिहार के कामकाजी लोगों के लिए असत्य भ्रामक वीडियो प्रसारित करने के प्रकरण में अभियुक्त मनीष कश्यप के द्वारा नए ट्वीट हैंडल पर अपनी गिरफ्तारी के फोटो पोस्ट की गई, जो पूर्णतः असत्य और भ्रामक है। इस भ्रामक पोस्ट के लिए पुनः प्राथमिकी दर्ज की जा रही है। हालांकि ये कंफर्म नहीं है कि ये ट्वीट मनीष ने किया है। बता दें कि शुक्रवार को ही बिहार पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया कि मनीष पर पहले से 7 मामले दर्ज है। वो एक आदतन अपराधी है। वहीं उसके साथ 3 अन्य लोगों को आरोपी बताया गया है। इस मामले में पुलिस ने अब तक कई लोगों की गिरफ्तारी की है। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।